Excel के अंदर ऑटोमेटिकली serial number हम कैसे ऐड करते हैं। अभी जैसे इस डेटा के अंदर ये हमारे serial number हैं, अगर यहाँ पर हम डेटा को ऐड करते हैं तो serial number हमारे ऑटोमेटिक अपडेट हो जाएंगे। ऐसे ही अगर डेटा को हम बीच में से डिलीट करते हैं तो भी हमारे serial number update automatic हो जाएंगे। अभी जैसे ये हमारे पास डेटा है, डेटा हमारा कैसा भी हो, सबसे पहले हम डेटा को टेबल के अंदर कन्वर्ट करेंगे। तो डेटा को हम टेबल के अंदर कैसे कन्वर्ट करेंगे, सबसे पहले हम अपने पूरे डेटा को सिलेक्ट कर लेंगे, कंट्रोल T हम प्रेस करेंगे। अब अगर यहाँ पर हमारे डेटा के अंदर हेडर्स नहीं होंगे तो इस ऑप्शन के ऊपर हम अनटिक करेंगे, और अगर डेटा के अंदर हेडर्स अवेलेबल होंगे तो इस ऑप्शन के ऊपर हम टिक करेंगे और ओके के ऊपर क्लिक करेंगे। डेटा हमारा टेबल फॉर्मेट के अंदर चेंज हो चुका है। अब यहाँ पर हम क्लिक करेंगे और यहाँ से जो भी हमें टेबल का स्टाइल चाहिए होगा उसको हम अपने हिसाब से यहाँ पर सिलेक्ट कर लेंगे। और अगर टेबल के ऊपर हमें कोई भी स्टाइल नहीं चाहिए तो यहाँ पर क्लियर के ऊपर क्लिक करते हुए टेबल स्टाइल को हम क्लियर कर लेंगे। अब यहाँ पर हम serial number के अंदर आ जाएंगे। यहाँ पर हम एक फॉर्मूला टाइप करेंगे, इक्वल रोज ब्रैकेट। अब जहाँ से हमें serial number स्टार्ट करना है उस सेल का एड्रेस हम यहाँ पर टाइप करेंगे। हमारा serial number स्टार्ट होगा A2 से, तो यहाँ पर हम A2 type कर लेते हैं। F4 की हम प्रेस करेंगे और इसको फ्रीज कर लेंगे, सेमीकॉलन लगाएंगे और वापस से सेम सेल को हम सेलेक्ट कर लेंगे। सेम सेल को सेलेक्ट करने के लिए सेल के आसपास हम कहीं भी क्लिक करेंगे और कीबोर्ड के अंदर एरो कीज़ का यूज़ करते हुए हम वापस से सेम सेल के ऊपर आ जाएंगे, ब्रैकेट क्लोज करेंगे और एंटर प्रेस करेंगे। यहाँ पर हम देखेंगे ऑटोमेटिकली हमारे serial number अपडेट हो गए हैं। अब अगर यहाँ पर बीच में से हम कोई रो डिलीट करते हैं तो serial number हमारे ऑटोमेटिक एडजस्ट हो जाएंगे। ऐसे ही अगर डेटा को यहाँ पर हम ऐड करते हैं तो serial number आगे ऑटोमेटिक अपडेट होते चले जाएंगे।